श्री कृष्णा, हमारे चैनल Om Gyan Sagar में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आप सभी के लिए बताएंगे गणेश चतुर्थी के बारे में, कैसे व्रत करना है, कैसे भोग लगाना है, कैसे स्थापना करनी है, कब से गणेश चतुर्थी शुरू हो रहा है और कब विसर्जन करना है। और भी हमारी वीडियो में ऐसी बहुत सी जानकारी आप सभी को मिलेगी। हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए प्लीज़, वीडियो को लाइक और सभी परिवार दोस्तों के साथ शेयर करिए ताकि सभी वीडियो का आनंद उठा सके। तो चलिए आपको बताते हैं गणेश चतुर्थी के बारे में।
इस वर्ष गणेश चतुर्थी का त्यौहार भाद्र शुक्ल पक्ष चतुर्थी यानी 22 अगस्त को मनाया जाएगा। 10 दिन चलने वाले इस त्यौहार पर गणपति की स्थापना और उनकी पूजा पाठ का विशेष महत्व है। कुछ नियम और कुछ पूजन विधि के बारे में महत्वपूर्ण बातें बताते हैं जिससे आपकी पूजा फलदायी होगी। तो चलिए जानते हैं कैसे करें गणपति गणेश चतुर्थी की पूजा। चौकी पर कलश के साथ करें गणपति की स्थापना। गणेश चतुर्थी के दिन प्रातःकाल स्नान आदि नित्य कर्म से निवृत्त होकर गणेश जी की प्रतिमा बनाना चाहिए। यह प्रतिमा सोने, तांबे, मिट्टी या गाय के गोबर आदि से बनाना चाहिए। एक कोरे कलश को लेकर उसमें जल भरकर उसमें सुपारी डालें और उसे कोरे कपड़े से बांधना चाहिए। इसके बाद एक चौकी पर स्थापित करें और उस पर कलश के साथ गणपति की प्रतिमा भी स्थापित करें। इसके बाद प्रतिमा पर सिंदूर, केसर, चंदन, मोली आदि चढ़ाकर पूजा करें। गणेश जी की दक्षिणा अर्पित कर उन्हें 21 लड्डुओं का भोग लगाएं। गणेश प्रतिमा के पास 5 लड्डू रखकर बाकी ब्राह्मणों और गरीबों में बांट देने चाहिए। ध्यान रहे, गणेश जी की पूजा मध्यकाल यानी दोपहर के समय करनी चाहिए। इसके पश्चात ब्राह्मणों को भोजन करवाकर उन्हें दक्षिणा भी देनी चाहिए। शाम के समय गणेश जी की विधिवत पूजा करें। इसके बाद गणेश जी की कथा और गणेश चालीसा का पाठ अवश्य करें। अंत में गणेश जी की आरती करें। ओम गण गणपतये नमः मंत्र का एक माला का जाप जरूर करना चाहिए। पूजा के पश्चात सायंकाल में दृष्टि नीचे रखते हुए चंद्रमा को अर्घ्य देना चाहिए। ऐसी मान्यता है कि इस दिन चंद्रमा के दर्शन नहीं करने चाहिए। गणेश जी की पूजा का मुहूर्त 22 अगस्त 2020 की मध्याह्न में सुबह ग्यारह बजकर छः मिनट से दोपहर एक बजकर बयालीस मिनट तक रहेगा। चतुर्दशी तिथि आरंभ रात ग्यारह बजकर दो मिनट से 21 अगस्त 2020। चतुर्दशी तिथि समाप्त शाम सात बजकर सत्तावन मिनट तक 22 अगस्त 2020। मूर्ति विसर्जन 1 सितंबर 2020 को किया जाएगा। 22 अगस्त 2020 को चंद्रोदय का समय रात नौ बजकर आठ मिनट पर रहेगा।
दूध से बने पदार्थों को नहीं करें सेवन। इस दिन शाम गाय बछड़े के पूजन और जो व सत्तू का भोग लगाने का बहुत महत्व है। इस दिन गेहूं एवं चावल, गाय के दूध और दूध से बने पदार्थों का सेवन नहीं करना चाहिए। इस दिन गाय के दूध पर केवल बछड़े का ही अधिकार होता है, उसको ही पीने देना चाहिए। सनातन धर्म में भगवान गणेश की पूजा का विशेष महत्व है। भगवान गणेश को गजानंद या विघ्नहर्ता के नाम से भी पुकारा जाता है। गजानंद को रिद्धि सिद्धि और सुख समृद्धि का प्रदान माना जाता है। शास्त्रों के अनुसार भगवान गणेश संकट, कष्ट, दरिद्रता और रोगों से मुक्ति दिलाते हैं। मान्यता है कि गणेश चतुर्थी के दिन भगवान गणेश की विधि विधान से पूजा करने पर मनोकामना पूरी होती है। संकटी चतुर्थी इस बार विशेष संयोग में पड़ रही है। इस दिन स्वार्थ सिद्धि योग के साथ शुक्रवार का शुभ संयोग भी पड़ रहा है। स्वार्थ सिद्धि योग में गणेश जी की पूजा करने से आपके कार्यों में आ रही सभी प्रकार की अड़चनें समाप्त होती है और शुक्रवार का दिन होने से इस दिन गणेश जी की पूजा के साथ लक्ष्मी जी की पूजा का भी महत्व काफ़ी बढ़ जाता है। पूर्णिमा के बाद आने वाली चतुर्दशी को संकटी चतुर्थी कहते हैं और अमावस्या के बाद आने वाली चतुर्दशी को विनायक चतुर्थी कहते हैं। संकटी चतुर्थी को भगवान गणपति की आराधना करके विशेष वरदान प्राप्त किया जा सकता है। इस दिन व्रत रखने से पारिवारिक क्लेश भी खत्म हो जाते हैं। यदि किसी जातक के जीवन में लगातार परेशान परेशानियां आ रही है तो उसे संकट चतुर्थी के दिन शक्कर मिली दही में छाया देखकर भगवान गणेश जी को अर्पित करनी चाहिए। इससे रुके हुए काम बन जाते हैं। गणेश जी को इस दिन दुर्वा चढ़ानी चाहिए। दुर्वा में अमृत का वास माना जाता है। गणेश जी को दुर्वा अर्पित करने से स्वास्थ्य का लाभ मिलता है। इस दिन व्रत करने वाले सुबह जल्दी उठकर स्नान करें और हाथ में जल, अक्षत और फूल लेकर व्रत का संकल्प ले। इसके बाद लकड़ी की चौकी पर गणेश जी की प्रतिमा स्थापित करें और फिर पूजा करके उपवास की शुरुआत करें। शाम के वक्त गणेश जी को विधि से पूजन करें। उन्हें पुष्प, अक्षय, दुर्वा, चंदन, धूप, दीप, देव नैवेद्य चढ़ाए और लड्डुओं का भोग लगाए। संकटी चतुर्थी के दिन कुछ स्थानों पर बहुला चतुर्थी की भी मनाई जाती है। इस बारे में ऐसी मान्यता है कि बहुला नामक कृष्ण जी के पास एक गाय थी जो कि उन्हें बेहद प्रिय थी। भगवान कृष्ण जी बाल अवस्था में उसी का दूध पीते थे। शास्त्रों के अनुसार बहुला चतुर्दशी के दिन रखते हैं संतान के सारे कष्ट दूर होते हैं और लंबी आयु की प्राप्ति होती है। बहुला चतुर्दशी व्रत में गाय बछड़े के साथ भगवान कृष्ण की पूजा का विशेष महत्व है। यह व्रत संतान को मान सम्मान दिलाने वाला और दीर्घ आयु प्रदान करने वाला व्रत है। इस दिन गाय के दूध और उससे बनी चीज़ों का उपयोग नहीं किया जाता है, सिर्फ बछड़े को ही दूध पिलाया जाता है। गुजरात में इस व्रत को बोल चौथ के नाम से भी जाना जाता है।
संकष्टी श्री गणेश चतुर्थी का व्रत हर माह के कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी को किया जाता है, लेकिन साल में माघ, सावन, मिंगशर और भाद्रपद के महीने में संकष्टी के गणेश चतुर्थी के व्रत का विशेष महत्व है। इस चार महीनों में पड़ने वाली चतुर्दशी तिथि को गणपति के एक दंत रूप की पूजा का विधान है। भादो मास की इस चतुर्दशी का व्रत रखने से सभी प्रकार के संकटों संकटों से छुटकारा मिलता है और आपकी इच्छा पूरी होती है। साथ ही संतान सुख की प्राप्ति और उनकी लंबी आयु की कामना के लिए खास तौर पर माताओं को यह व्रत अवश्य रखना चाहिए। राशि अनुसार गणेश जी की पूजा की जाए तो जल्दी ही शुभ फल प्राप्त हो सकते हैं। यहाँ जानिए बारह राशियों को कैसे गणेश जी की पूजा कर सकते हैं आप। मेष राशि, गणेश जी को शहद का भोग लगाए। वृषभ राशि, श्री गणेश को दुर्वा की 21 गांठ चढ़ाए। मिथुन राशि, भगवान को मिठाई का भोग लगाए। कर्क राशि, इस राशि के लोग मिश्री का भोग लगाएं। सिंह राशि, श्री गणेश को मोदक चढ़ाए। कन्या राशि, प्रथम पूज्य गणेश जी को गुड़ से बना प्रसाद अर्पित करें। तुला राशि, गणेश जी को खीर का भोग लगाएं। वृश्चिक राशि, घी का दीपक जलाकर ओम गणपतये नमः का जाप करें। धनु राशि, मूर्ति को लाल फूल की माला पहनाए। मकर राशि, श्री गणेश को सिंदूर अर्पित करें। कुंभ राशि, नारियल चढ़ाए और श्री गणेशाय नमः मंत्र का जाप करें। मीन राशि, गणेश जी के सामने घी का दीपक जलाए। राशियों के लोग गणेश जी की बारह नाम मंत्रों से जाप करें। गणेश जी को इक्कीस दूर्वा चढ़ाए और दूर्वा चढ़ाने ते समय नीचे लिखे मंत्रों का जाप करें। ओम गणाधिपतये नमः, ओम उमापुत्राय नमः, ओम विघ्ननाशाय नमः, ओम विनायकम नमः, ओम ईशपुत्राय नमः, ओम सर्वसिद्धि प्रदायक नमः, ओम एकदंतनाथाय नमः, ओम इभक्त्राय नमः, ओम मूषक वाहन नमः, ओम कुमार गुरुवे नमः। कई बार लोग समझ नहीं पाते कि किस आकार की प्रतिमा लानी चाहिए गणेश जी की। सबसे पहले तो ये समझ लेना आवश्यक है कि गणेश प्रतिमा मिट्टी की ही बनी हो, जिससे विसर्जन करने के बाद प्रदूषण ना फैले।
शास्त्रों में कहा गया है कि हर रंग की मूर्ति के पूजन का फल भी अलग होता है। पीले रंग और लाल रंग की मूर्ति का उपासना को शुभ माना गया है। पीले रंग की प्रतिमा की उपासना करने से सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। सफ़ेद रंग की गणपति की उपासना से शरणों से मुक्ति मिलती है। चार भुजाओं वाले लाल गणपति की उपासना से सभी संकट दूर होते हैं। बैठे हुए गणपति की मूर्ति ही खरीदे, इन्हें घर में रखने से स्थायी धन लाभ होता है। गणेश जी की ऐसी मूर्ति ही घर में के लिए खरीदे जिनमें उनकी सूंड बाईं ओर मुड़ी हो। गणेश जी को जल, अक्षय, दूर्वा, घास, लड्डू, पान, धूप आदि अर्पित करें। इसके बाद गणेश जी के मंत्र ओम गण गणपतये नमः का जाप करें, घी का दिया जलाए, भगवान की आरती करें, फिर उन्हें प्रसाद अर्पित करें। गणेश जी की उपासना जितने भी दिन चलेगी अखंड घी का दीपक जलता रहेगा। गणेश जी को दूब प्रिय है, दूब अर्पित करे, मोदक का भोग लगाए, मोदक घर में बनाए तो ज़्यादा बेहतर होगा। गणेश चतुर्थी का पर्व बाईस अगस्त शनिवार से शुरू हो रहा है। दस दिन तक चलने वाला ये पर्व एक सितंबर को पूर्ण होगा। हालांकि गणेश स्थापना दस दिन के लिए ना की जा सके तो एक दिन, तीन दिन, पाँच दिन के लिए भी कर सकते हैं आप। राशि अनुसार जानिए कि कैसे गणपति को घर में लाना चाहिए। मेष राशि, इस राशि के जातकों को लिए लाल रंग की प्रतिमा लाना ज़्यादा फलदायी बताया गया है। मेष राशि का स्वामी मंगल ग्रह है, जो कि लाल ग्रह के धोकक है। वृष राशि, इस राशि के जातक लाइट ब्लू कलर के एक दंत की प्रतिमा लाए। इस रंग की मूर्ति स्थापना करने से वृष राशि वालों की सारी मनोकामना पूरी होगी। मिथुन राशि, इस राशि के जातकों के लिए लाइट ग्रीन कलर में लंबोदर की मूर्ति की स्थापना करनी फलदायी साबित होगी। इस राशि का स्वामी बुध है। ऐसा करने से बुध और बल की प्राप्ति होगी। कर्क राशि, इस राशि के जातकों के लिए भगवान मूषक वाहन की सफ़ेद रंग की मूर्ति समस्त इच्छाओं को प्रदान करने वाली होगी और जीवन में सुख शांति बढ़ेगी। इस राशि का स्वामी चंद्र है। सिंह राशि, इस राशि के लोग अपने घर में व्रत तुंड की केसरिया रंग की प्रतिमा को स्थापित करें। ऐसा करने से आपका मान सम्मान बढ़ेगा। इस राशि का स्वामी सूर्य है। कन्या राशि, मंगल ग्रह इस राशि का स्वामी माना जाता है। इस राशि के जातक डार्क रेड रंग की मूर्ति को अपने घर में लाए। ऐसा करने से आपके जीवन की सारी समस्याएं दूर होगी। धनु राशि, बृहस्पति इस राशि के स्वामी है, जो पीले रंग का प्रतिनिधित्व करते हैं, इसलिए धनु राशि वाले पीले रंग की भगवान बुद्धि प्रिय की मूर्ति को अपने घर में स्थापित करें। मकर राशि, इस राशि के जातकों के लिए विश्वमुख की हल्के नीले रंग की प्रतिमा को अनुकूल और फलदायी माना बताया गया है। ऐसा करने से आप शनि का प्रकोप आप पे से हटेगा, क्योंकि इस राशि के स्वामी शनि है। कुंभ राशि, इस राशि के जातक अपने घर में भगवान रुद्र प्रिय की हल्के रंग की प्रतिमा स्थापित करें। इस राशि के स्वामी भी शनि है। मीन राशि, गहरे पीले रंग की भगवान विनायक की प्रतिमा स्थापित करने से इस राशि के जातकों की सभी इच्छाएं पूरी होगी। इस राशि के स्वामी बृहस्पति है। विनायक चतुर्दशी श्री गणेश को समर्पित होती है। कहा जाता है कि यह व्रत सुहागिन महिलाएं संतान प्राप्ति व परिवार के सुख शांति के लिए की जाती है। इस दिन महिलाएं व्रत रखकर शाम के समय पूजा करती हैं और चंद्रमा निकलने के बाद चंद्रमा की पूजा करती हैं। भगवान गणेश अपने भक्तों की सच्ची भक्ति से जल्द ही प्रसन्न होकर उन्हें आशीर्वाद देते हैं। चतुर्थी के दिन भगवान गणेश को लाल सिंदूर का तिलक लगाए और उसके बाद स्वयं के मस्तक पर लाल सिंदूर का तिलक लगाए। ऐसा करने से गणेश जी की कृपा आप पर बनी रहती है और आर्थिक परेशानियों व विघ्नों से छुटकारा भी मिलता है। मोदक का भोग लगाए। गणेश जी को लड्डू बहुत प्रिय है, वह लड्डू में मोदक बहुत पसंद है। गणेश जी को विनायक चतुर्थी के दिन मोदक का भोग लगाने से उनका आशीर्वाद सदैव आप पर बना रहता है। श्री गणेश को प्रसन्न करने के लिए उन्हें दूर्वा चढ़ाई। रोज नहीं चढ़ा सकते तो विनायक चतुर्थी के दिन जरूर ही दूर्वा चढ़ाई। सुबह स्नान करने के बाद गणेश जी को पांच दूर्वा चढ़ाई। शमी के पौधे की भी की जाती है पूजा। शास्त्रों के अनुसार शमी के पौधे की पूजा करने से गणेश जी प्रसन्न होते हैं। मान्यताओं के अनुसार भगवान श्री राम ने भी रावण के युद्ध के पहले शमी की पूजा की थी। शमी के कुछ पत्ते नियमित गणेश जी को अर्पित करें तो घर में धन एवं सुख की वृद्धि होती है। भगवान गणेश को प्रसन्न करने के लिए पवित्र चावल अर्पित करें। पवित्र चावल उसे कहा जाता है जो टूटा हुआ नहीं हो। उबले हुए धन से तैयार चावल का पूजा में प्रयोग नहीं किया जाता। गणेश चतुर्थी के दिन चंद्रमा के दर्शन करने से पाप लगता है। इस यह मान्यता है कि जो व्यक्ति उस दिन चंद्रमा के दर्शन कर लेता है उस पर झूठा आरोप लगता है। गणेश जी को चंद्रमा की कथा कथा के मुताबिक जब गणेश जी को गजमुख लगाया गया और उन्हें पृथ्वी का सबसे पहले परिक्रमा की तो उन्हें प्रथम पूज्य देवता कहलाए। ऐसे में सभी देवताओं ने उनकी वंदना की, लेकिन उस समय चंद्रमा मंद मंद मुस्कुराते रहे। दरअसल माना जाता है कि चंद्रमा को तब अपने सौंदर्य पर घमंड हो गया था।
इसलिए उन्होंने उनकी पूजा नहीं की। बाकी देवताओं की तरह चंद्रमा ने गणेश जी की वंदना नहीं की तो गणेश जी को गुस्सा आ गया। गणेश जी ने गुस्से में आकर चंद्रमा को श्राप दे दिया कि आज से तुम काले हो जाओगे। श्राप सुनते ही चंद्रमा को समझ आ गया कि उसने बड़ी भूल की है और बड़ी भूल हो गई उससे। ऐसे में चंद्रमा ने माफ़ी मांगी तो गणेश जी ने कहा कि जैसे जैसे सूर्य की किरणें उन पर पड़ेगा चमक लौट जाएगी। लेकिन भाद्रपद शुक्ल चतुर्थी का यह दिन आपको दंड की हमेशा याद दिलाएगा। जो कोई व्यक्ति इस दिन चंद्रमा का दर्शन करेगा उस पर झूठा आरोप लगेगा। यदि आपने गलती से भी चतुर्दशी का चंद्र देख लिया तो उपाय के तौर पर पढ़े ये मंत्र और कथा पढ़नी चाहिए। गणेश जी के श्राप के चलते ही चतुर्दशी तिथि शुरू से लेकर खत्म होने तक चंद्रमा का दर्शन नहीं करने चाहिए। लेकिन यदि भूल से गणेश चतुर्थी के दिन चंद्रमा का दर्शन हो जाए तो मिथ्या दोष से बचने के लिए मंत्रों का और कथा कहानी का प्रयोग करना चाहिए। एक बार नंद किशोर ने संत कुमारों से कहा कि चौथ की चंद्रमा के दर्शन करने से श्री कृष्ण पर जो लाछन लगा था वह सूर्य सिद्धिविनायक व्रत करने से ही दूर हुआ था। ऐसा सुनकर सनत कुमारों को आश्चर्य हुआ।
भगवान गणपति पूजा पाठ कथा कहानी करने सुनने से प्रसन्न हो जाते हैं और सभी अपने भक्तों पर सदैव कृपा बनाए रखते हैं। हमारी वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके बताएं ताकि हम और भी ऐसी अच्छी अच्छी जानकारी आप सभी के लिए लेके आएँ। हमारे चैनल को Om Gyan Sagar को प्लीज़ सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और सभी के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी इस वीडियो का लाभ उठा सके। धन्यवाद जी।